तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था, IGNOU के तरफ से एडमिशन का और री रजिस्ट्रेशन का जो लास्ट डेट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा। तो इसका जो ऑफिशियल अपडेट है वो आ चुका है और आज हम इसी के ऊपर विस्तार पूर्वक बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले हम बात करते हैं एडमिशन के बारे में। तो IGNOU ने जुलाई 2024 सेशन का जो एडमिशन का लास्ट डेट पहले 30 जून 2024 था, इसको बढ़ा करके 15 जुलाई 2024 कर दिया है। यानी कि अगर आपको IGNOU से कोई भी प्रोग्राम करना है ओडीएल मोड में या फिर ऑनलाइन मोड में, तो आप IGNOU के सभी प्रोग्रामों में 15 जुलाई तक ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जितने भी प्रोग्राम दिखते हैं लिस्ट में, इनमें से किसी भी प्रोग्राम में आपको एडमिशन लेना है या फिर ऑनलाइन मोड के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना है, तो सभी प्रोग्रामों में आप 15 जुलाई तक ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा ये जो आपको 10 मेरिट बेस्ड प्रोग्राम बताए गए हैं, एडमिशन पोर्टल पर आते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो आपको 10 मेरिट बेस्ड प्रोग्राम दिखते हैं, अगर इनमें भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसमें भी आप 15 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में आप ऑनलाइन एडमिशन कैसे ले सकते हैं, एडमिशन का फॉर्म कैसे फिलअप कर सकते हैं, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने रजिस्ट्रेशन से लेकर के आईडी कार्ड डाउनलोड करने तक का पूरा प्रोसेस अच्छे से बता रखा है। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, इसको देख करके IGNOU से कोई भी प्रोग्राम आप कर सकते हैं, यानी कि IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हैं। और अब बात करते हैं IGNOU के जो भी पुराने स्टूडेंट है उनके बारे में। तो IGNOU ने आपके लिए जुलाई 2024 सेशन का जो री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है इसको भी एक्सटेंड कर दिया है विदाउट लेट फीस। जो पहले लास्ट डेट था 30 जून 2024, इसको बढ़ा करके 15 जुलाई 2024 कर दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था 15 दिनों तक लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाएगा, तो 15 जुलाई तक लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। अभी आप नेक्स्ट ईयर या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए री रजिस्ट्रेशन 15 जुलाई तक करवा सकते हैं। एलिजिबल है तो करवा लीजिए। अगर अभी आप एलिजिबल है और री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते हैं तो ऐसे में आपका पूरा छह महीना खराब हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप इस वेबसाइट के माध्यम से री रजिस्ट्रेशन करने के लिए आ रहे हैं और यहाँ पर आपका अकाउंट लॉगिन नहीं हो रहा है, invalid details record not found बता रहा है, या फिर आपका ट्रांजैक्शन वगैरह फेल हो चुका है, आपका री रजिस्ट्रेशन किन्हीं कारणों की वजह से नहीं हो पा रहा है, या फिर आपका अकाउंट ही नहीं बन रहा है, ओटीपी नहीं आ रहा है, तो उसके रिगार्डिंग ये जो IGNOU का कंप्लेंट का पोर्टल है, आईग्राम वाला पेज, यहाँ पर आप अपना कंप्लेंट रजिस्टर करवा सकते हैं। तो उसके बाद जो भी प्रॉब्लम रहता है उसको यहाँ पर ठीक कर दिया जाता है। यहीं पर आपको अपना कंप्लेंट रजिस्टर करवाना होगा।
इस वेबसाइट के माध्यम से आप Re-Registration कैसे कर सकते हैं उसका भी वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, उसको आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और अगर आपको अपडेट और जल्दी चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।